अस्सलाम मैं हूं नवीद कुरैशी और आप लोग देख रहे हैं social media platform N Q fifty one. आज की वीडियो इंतहाई अहम है शिकारियों के लिए, क्योंकि आज मैं कुछ ख़ास बातें करने के लिए जा रहा हूं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि पानी के अंदर आपका आटा, आपका केमिकल जिसे मीठा पेड़ा कहते हैं, या मुर्गियों की जो फीड है, जो फीड आप फीड वाला आटा बनाते हैं, वो तैर कैसे सकता है। उसका साइज इतना हो, इतना हो या इससे डबल हो, वो पानी में तैर सकता है। इस मौके तमाम शिकारियों से मेरी दरख्वास्त है कि नाम निहाद यूट्यूब पे बने हुए उस्तादों से माजरत कर लें, उनके चारों को इस्तेमाल मत करें। मैंने जिस दिन ये वीडियो बनाई उस दिन बहुत सारे लोगों ने कहा आपने बताया नहीं, आपने कहा ये है वो है यूं है, आपने बताया नहीं। मुझे जिस बंदे ने ये चीज दी थी उन्होंने मना किया था। ये बहुत बड़े दिल और बहुत बड़ी बहादुरी का नाम होता है कि आप, बहादुरी का काम होता है कि आप सच अवाम के सामने लाएं और सच बताएं। मेरी जगह अगर पाकिस्तान का या कहीं का भी कोई भी उस्ताद होता, शिकारी होता, फन्ने खां होता, वो कहता मेरी ईजाद है, ये मैं बता रहा हूं, ये मेरी टेक्निक है। लेकिन नवीद कुरैशी आपको बताता है कि ये मेरी ईजाद नहीं है, ये मेरी टेक्निक, मेरी रिसर्च नहीं है। ये रिसर्च एक इंतहाई काबिल एहतराम और मोहतरम दोस्त की है। जी हाँ, मैं जिक्र कर रहा हूँ ज़हीर बाबर साहब का, जिन्होंने रावलपिंडी बन्नी में अपने बेटे के नाम हारिस के नाम पे दुकान खोली है। मैंने चार महीने ये राज अपने दिल में रखा। ये मेरी बहादुरी ज़रूर है, क्योंकि शिकारी के पेट में बात रहती नहीं है, ये मेरी बहादुरी ज़रूर है। लेकिन उन्होंने मुझे कहा था कि नवीद भाई किसी को बताना नहीं। मेरी उनसे दो एक दो दिन पहले मुलाकात हुई तो मुझसे कहने लगे कि नवीद भाई राज दिलों में रखने का फ़ायदा कोई नहीं, आप लोगों को बता दो। तो ये जो प्रोडक्ट मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी इसके बारे में क्या सराइयाँ की थी। जो माजी मैंने एक वीडियो लोड की थी, वो वीडियो ये थी कि मैंने बताया था कि ये जो आटा है, आम आटा, ये आटा केमिकल का हो, ये फीड वाला आटा हो, ये आपका मकई वाला आटा हो, वॉट एवर, मछली की खुराक हो किसी भी किस्म की, वो पानी में तैरेगी। उसके बाद कुछ लोगों ने कहा आप इसमें फोम मिला दें, कुछ ने कहा आप बॉयल इसके ऊपर चढ़ा दें। मैंने वो वीडियो जानबूझ कर डाउनलोड कर दी, हाइड कर दी, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि किसी को पता लगे। मैं अब वो वीडियो वो भी खोल दूंगा। मैं सबसे पहले तो आपके सामने आटे को तैरा के दिखाऊंगा, उसके बाद इसमें क्या चीज़ मिलाई है आपके सामने बताऊंगा। और इसलिए बताऊंगा कि मैं चाहूँगा कि आप इसके बदले आपको जब भी गेम हो आप दुआ दें, मुझको दुआ दें, मेरे बेटे ताहा को दुआ दें, लंबी उम्र सेहत की दुआ दें, मेरे बुज़ुर्गों को दुआ दें और तमाम शिकारियों को दुआ दें जो इस जहान फ़ानी से रुखसत हो चुके हैं। राज दिलों में ले जाने का कोई फ़ायदा नहीं होता। थोड़ी देर के लिए सपोज करते हैं कि ये जो फिश बेट है, ब्रूटी में गेम क्यों होती है? ब्रूटी में गेम इसलिए होती है कि जो फीडर पे फीड लगी होती, चीज़ लगी होती है, मछली उसकी खुशबू पे आती है, क्योंकि वो नीचे से नहीं उठा सकती, तो चीज़ जो तैर रही होती है वो उस पर बाइट करती है और लग जाती है। माजी में उस्ताद दाऊद साहब, मोहसिन भाई, आकिब भाई और जितने भी बड़े बड़े हमारे मीरपुर के दोस्त हैं, उन्होंने फ़िश फीडर पे और बॉयलीज पे बहुत अच्छा शिकार पकड़ा और उसकी वीडियो बनाई। फिर बॉयलीज मार्केट में इंट्रोड्यूस हुई, कुछ लोगों ने फोम पे बनाई, कुछ मार्केट से इम्पोर्ट चाइना से इंपोर्ट करके लाए। मैंने उस वक्त भी वीडियो बनाई थी कि ये जो बॉयलीज है आप उसके फोम से बना सकते हैं। आज जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ वो इंतहाई इंपॉर्टेंट है कि जो आटा आप बनाते हैं वो कोई भी आटा हो, फिर दोहराता हूँ, मकई का हो, सूजी का हो, फीड का हो, व्हाट कोई भी हो, हर वो खुराक जो आप अपने हाथ से बनाते हैं मछली पकड़ने के लिए वो पानी में तैरती है। आइए शॉर्टकट में चलते हैं। ये मेरा घर का आटा है जो मैंने बनाया, इसकी दो गोलियां ले रहा हूं। जो सीधे हाथ की गोली है इसमें वो प्रोडक्ट नहीं मिली हुई, जो उल्टे हाथ की गोली है इसमें वो प्रोडक्ट मिली हुई है। सबसे पहले मैं इसको फ्लोट करके दिखाऊंगा। कहा बेटा नजर आ रहा है? जूम ना करना। ये जी मैंने डाली सीधे हाथ वाली प्रोडक्ट, डूब गई। कहा क्लियर नजर आ रहा है? अब मैं दूसरी प्रोडक्ट डालूंगा, इसमें वो प्रोडक्ट मिली हुई है। है ये सिंपल आटा, पूरा दबाया जा रहा है, देख लें पूरा दबाया जा रहा है। इसे दोबारा गोली की शक्ल में लाऊंगा और ये इसमें डाल दूंगा। डालते साथ ही फ्लोट कर गया। इसकी लाइफ टाइम तकरीबन पाँच से सात घंटे है। पाँच से सात घंटे ये अपनी फॉर्म में रहेगा और सबसे बड़ी बात ये दूध की लकीर छोड़ेगा जो मछली को दूर से अट्रैक्ट करेगी। अब इसमें मिला हुआ क्या है, आइए इसकी तरफ चलते हैं। दिलों के राज बताना बड़ा मुश्किल होता है, तकलीफ तो मुझे भी हो रही है, शायद ताहा भी कैमरे के पीछे सोच रहा होगा पापा करने क्या जा रहे हैं, लेकिन यार आप लोगों को शिकार लगेगा तो हमें दुआएं देंगे ना। बड़े बड़े उस्ताद बहुत सारी चीज़ें अपने साथ ले गए, अगर वो दे जाते तो बड़ा कुछ हो जाता। चलिए राज पर्दे से राज उठा रहा हूं। टन टन, पहचानते हैं क्या? कौन कौन जानता है क्या? जी हाँ, ये है चाइना मिट्टी, जो आपके घरों में आपके छोटे बच्चे मार्केट से ख़रीदते हैं। बारह तेरह रंगों में होती है, मेरे घर में बच्चे खेलते रहते, ख़त्म हो गई है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, इसको अब आपके सामने करता हूँ और इसमें जो रंग मिलाऊंगा वो इससे मिलता जुलता नहीं, दूसरा रंग मिलाऊंगा ताकि आपको पता लगे। ये चाइना मिट्टी का पैकेज जो है आपको मार्केट में बड़ा इजीली मिल जाएगा, हर स्पोर्ट्स की दुकान में मिलेगा और इसकी जो मार्केट वैल्यू है वो तकरीबन डेढ़ सौ से तीन सौ रुपये है। ये देखिए, मैंने इतनी ली चाइना मिट्टी, इतना ही लिया आटा। अब इनको करूंगा मैं मिक्स अच्छी तरह से। सबसे बड़ी बात यह है कि इसकी कोई स्मेल नहीं है। आप जो भी खुशबू डालेंगे, जो भी एसेंस डालेंगे, वो अपनी जगह जूं का तू बरकरार रहेगा। ये गोली हो गई तैयार, लाइट पिंक कलर की। कहाँ नजर आ रही है? Pink colour. अब ये पहले वाली गोली मैंने निकाल ली ताकि ये गिलास छोटा है ना। अब ये दूसरी गोली मैंने पकड़ी, ये लेकर आया, ये देखें।
ए, ये कैसे तैरी? तैर गई? ये था वो राज जो मेरे पास था, किसी की अमानत था। मैं शुक्रगुजार हूँ ज़हीर बाबर साहब का कि उनको, उन्होंने मुझे इजाज़त दी और मैंने आप लोगों के साथ ये शेयर किया और दुआओं का सिलसिला बना। आप मेरे वालदैन के लिए, मेरे चाचा के लिए, मेरे वालिद साहब के लिए, तमाम शिकारियों के लिए, मेरे बेटे की सेहत के लिए, अच्छी तालीम के लिए जब भी दुआ उठाएँ, उस दुआ में आपने ज़हीर बाबर साहब को भी याद रखना है। और जो आने वाली वीडियो में इसी तरह की अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करूँगा। और अगर आप चाहते हैं कि आप इसी किस्म की मालूमात से मुस्तफ़ीद होते रहें तो यूट्यूब चैनल एन एन जो यूट्यूब पे NQ 51 चैनल है, वो आपकी अव्वलीन तरजीह होना चाहिए। इसके साथ ही अपने दोस्त नवीद कुरैशी को इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।